Welcome back students. हमारा टॉपिक चल रहा है गारंटी ऑफ प्रॉफिट्स, तो उसमें अभी ये नेक्स्ट थोड़ा सा डिफरेंट टॉपिक है, guarantee of profit by the firm. That means इस केस में अब पार्टनर जो है वो गारंटी नहीं दे रहा कि मैं, अ, जो है वो उसकी डेफिशिएंसी को कवर करूँगा, बट यहाँ पर कौन कर रहा है, फर्म कर रही है। ठीक है जी। A, B and C are the partners in a firm sharing profits and losses in the ratio 12 ratio 8 ratio 5. Partner C is guaranteed a minimum profit of 50,000 per annum by the firm. किसने किया है उसे कि 50,000 आपको मिलेगा ही मिलेगा, और किसने कहा है, फर्म ने कहा है। The profits and losses for the year ended 31st March were 2016 का प्रॉफिट दिया है, 17 का प्रॉफिट दिया है और एटीन, 18 का क्या दिया है, लॉस दिया है। तो उन्होंने कहा कि हमें जनरल एंट्रीज पास करके दिखाओ। ठीक है जी। तो सबसे पहले जब भी हमने, अ, देखना है तो सबसे पहले ये देखना है कि सी पार्टनर जो है उसे कोई डेफिशिएंसी तो नहीं हो रही। सो डेफिशिएंसी को, अ, देखने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे कि हम लिख देंगे कि, कि कितने गारंटी प्रॉफिट्स है उसके। तो उसके गारंटी प्रॉफिट्स कितने हैं, 50,000 हैं हर साल में। ठीक है, तो 50,000 हैं तो मतलब एक्चुअली में, एक्चुअल में कितना शेयर ऑफ प्रॉफिट मिल रहा है उसे, एक्चुअल में कितना शेयर ऑफ प्रॉफिट मिल रहा है। अब, अ, पहले साल में प्रॉफिट है हमारा 2016 का 2 lakh, so that means 2 lakh उसका शेयर कितना है, फाइव ओवर ट्वेंटी फाइव। तो इसके हिसाब से उसका निकल रहा है 40,000। इस पे 2 लाख पे, अ, सॉरी 3 लाख पे फाइव ओवर ट्वेंटी फाइव किया तो इसका आया 60,000, और इसका आया लॉस का 2 लाख पे अगर मैंने फाइव ओवर ट्वेंटी फाइव किया तो यहाँ पर 40,000 आ गया लॉस। ठीक है जी। अब देखो, अब उसे मिनिमम प्रॉफिट कितना मिलना था पहले साल में, 50,000, बट मिल कितना रहा है 40,000, सो दैट मीन्स यहाँ पर डेफिशिएंसी कितनी आ गई, 10,000 की। दूसरे साल में 50,000 मिलना था लेकिन मिल गया 60,000, मतलब कोई डेफिशिएंसी 60,000 मिलना, अ, 60,000 मिला है तो 60,000 ही मिल जाएगा। इसमें 50,000 प्रॉफिट मिलना था और 40,000 का उसे लॉस हो रहा है, तो मतलब टोटल उसकी डेफिशिएंसी कितनी हो गई, 90,000। पहले उसका जो 40,000 का लॉस है वो कवर अप करना है और ऊपर से 50,000 भी देने हैं, सो दैट मीन ये टोटल उसका कितना बन गया, 90,000। अब यहाँ पर 10,000 नहीं बचा बिकॉज 40,000 का पहले ही नेगेटिव में जा रहा है और ऊपर से प्लस का भी 50,000 देना है, तो दैट मीन ये पूरा कवर अप करके 90,000 बना है, तो 90,000 उसकी डेफिशिएंसी को कवर अप करना है हमने। ठीक है जी। सो अब जनरल एंट्रीज जो पास करनी है वो हमें तीनों सालों की करनी है। सो पहले हम 2016 की करेंगे 31 मार्च को। सबसे पहले तो जो भी प्रॉफिट एंड लॉस है उसे हम पी एन एल एप्रोप्रिएशन में ट्रांसफ़र कर देंगे। सो एंट्री आ जाएगी profit and loss account debit to profit and loss appropriation account. कितना प्रॉफिट है पहले साल में? दो लाख। अब डेफिशिएंसी है इस केस में, ठीक है जी। सो एंट्री क्या आएगी पहले तो इसकी, profit and loss appropriation account debit to partner कौन कौन से हैं? A, A's capital account, B and C, ठीक है जी। अब अगर मैं कैलकुलेशन करके देखूं तो इसका मतलब ये है कि दो लाख पे ए का कितना बनता था, ट्वेल्व ओवर ट्वेंटी फाइव करके नाइन्टी सिक्स थाउजेंड बनता था। बी का कितना बनता था थ्री लाख पे, three lakh into eight over twenty five, इसका बनता था सिक्सटी फोर थाउजेंड। और सी का कितना बन रहा है टू लाख पे, फोर्टी थाउजेंड। अब इसे हमने टेन थाउजेंड देना है, लेकिन ये टेन थाउजेंड उसे कौन देगा? ये दोनों देंगे। और किस रेशो में देंगे? ट्वेल्व रेशो एट में देंगे। तो ट्वेल्व रेशो एट अगर होगा, ये टेन थाउजेंड है, तो means ten thousand into twelve over twenty, ten thousand into eight over twenty. So इसका कितना आ गया ट्वेल्व ओवर ट्वेंटी करके सिक्स थाउजेंड, और इसका कितना आ गया फोर थाउजेंड। मतलब ए अब कितना देगा, सिक्स थाउजेंड देगा, बी कितना देगा, फोर थाउजेंड देगा, और इसे पूरा टेन थाउजेंड मिलेगा। सो that means सी के अकाउंट में तो फिर पूरे के पूरे पचास हज़ार चले गए, ठीक है। ए के अकाउंट में उसका नाइन्टी सिक्स थाउजेंड बन रहा था और सिक्स थाउजेंड उसने दे दिया, तो उसका कितना बचा, नाइन्टी थाउजेंड बचा। बी का सिक्सटी फोर थाउजेंड बन रहा था, फोर थाउजेंड उसने दे दिया, तो इसका कितना बना, सिक्सटी थाउजेंड बना। और टोटल अमाउंट तो है ही है टू लाख, ठीक है जी, समझ आ गया। सो, अब नेक्स्ट ईयर आ जाओ, two thousand seventeen thirty first March. सबसे पहले profit and loss to appropriation, profit and loss account debit to profit and loss appropriation account. कितनी अमाउंट है, थ्री लाख। अब इस केस में कोई भी डेफिशिएंसी नहीं है, 2017 के प्रॉफिट्स में कोई भी डेफिशिएंसी नहीं है। सो that means ये पूरे का पूरा जितना भी पी एन एल अप्रोप्रिएशन है वो डिवाइड हो जाएगा अमंग the partners. और पार्टनर्स कौन है, A, B and C. Amount कितनी जाएगी अब, थ्री लाख का Twelve over twenty five, sorry two lakh का इसमें, इसमें थ्री लाख का एट ओवर ट्वेंटी फाइव और यहाँ पर टू लाख का, सॉरी थ्री लाख का ही, ये ईयर थ्री लाख का है, थ्री लाख पे ही इज इक्वल इंटू कितना है five over twenty five, three sorry three lakh का प्रॉफिट है ना इसका, सो थ्री लाख पे ही जाएगा। तो इसका आ गया आपका one lakh forty four thousand, इसका आ गया नाइन्टी सिक्स थाउजेंड और तीसरे का आ गया आपका sixty thousand. So total is three lakh. Clear जी। अब आ गया two thousand eighteen thirty first March. अब यहाँ पर है आपका लॉस, लॉस है तो यहाँ पर पी एन एल अप्रोप्रिएशन की जगह क्या आ जाएगा, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। ठीक है, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट क्या हो जाएंगे, debit A's capital account debit B's capital account. Profit होता है तो प्रॉफिट हम क्रेडिट करते हैं, लॉस है तो हम डेबिट करते हैं पार्टनर्स के capital account. C's capital account debit to profit and loss account. ठीक है जी। अब कितना है यहाँ पर प्रॉफिट, सॉरी लॉस टू लाख, तो टू लाख का twelve over twenty five, eight over twenty five और two five over twenty five किया तो आ गया ए में ninety six thousand, then sixty four thousand and forty thousand. Same यही कैलकुलेशन आ जाएगी ना, यहीं पे टू लाख का भी किया था हमने, ठीक है, सेम अमाउंट आ जाएगी। तो अब होगा क्या, अब इस केस में डेफिशिएंसी है। अब डेफिशिएंसी कितनी है, नाइन्टी थाउजेंड की। सी को नाइन्टी थाउजेंड मिलेगा, लेकिन मिलेगा किन से, पार्टनर से। अब ये हमेशा याद रखना कि फर्म और फर्म के पार्टनर्स क्या होते हैं, सेम होते हैं। मैंने आपको ना पार्टनरशिप फर्म की, जब मैंने आपको पार्टनरशिप करवाया था तो फर्स्ट डे ही मैंने आपको क्या कहा था कि पार्टनर्स और partnership firms are not different, they are same. वैसे अगर बिजनेस करो तो बिजनेस में क्या है, सेपरेट लीगल एंटिटी है ना, बट पार्टनरशिप के केस में सेपरेट लीगल एंटिटी नहीं है। इसमें क्या है कि वो दोनों क्या सेम है। सो, इसका मतलब अगर फर्म वर्ड आ गया guarantee of profit by the firm, firm means all the partners, जितने भी पार्टनर बच गए वो सभी के सभी डेफिशिएंसी वाले पर्सन को पैसे देंगे। ठीक है जी। तो फर्म के साथ कंफ्यूज मत होना, उसका मतलब यही है कि ऑल the remaining partners हो गया, रिमेनिंग पार्टनर्स वाला केस हो गया यहाँ पे। ठीक है। सो इसकी एंट्री क्या आएगी, अब सी को मिलना है, देना किसने है, ए एंड बी ने देना है। सो ए और बी दोनों क्या हो जाएंगे, डेबिट और सी क्या हो जाएगा? क्रेडिट। अब सी को कितने मिलने हैं? नाइन्टी थाउजेंड मिलने हैं, और ये नाइन्टी थाउजेंड उस किस, उसे किस रेशो में मिलेंगे? ट्वेल्व रेशो एट में मिलेंगे। So ninety thousand into twelve over twenty and ninety thousand into eight over twenty. अब अगर ऐसे करोगे तो इसका आ गया फिफ्टी फोर थाउजेंड और इसका आ गया थर्टी सिक्स थाउजेंड। ठीक है, तो अब यहाँ पर कितना आ गया? फिफ्टी फोर थाउजेंड और इस पर यह कितना आ गया? थर्टी सिक्स थाउजेंड। ठीक है जी, तो ये था आपका क्वेश्चन। क्लियर? तो ये था आपका क्वेश्चन। ठीक है, सबसे पहले हमने देखा कि डेफिशिएंसी कितनी है, फिर हमने तीन साल के अगर हमें प्रॉफिट दिए तो that mean तीनों साल की हमने जनरल एंट्रीज को पास किया। ठीक है, अगर लॉस है तो that means अगर लॉस उसके हिस्से में आ रहा है तो लॉस प्लस गारंटेड प्रॉफिट वो दो, दोनों का प्लस ही उसकी टोटल डेफिशिएंसी में जाएगा। ठीक है, और फर्म अगर लिखा है तो फर्म का मतलब क्या है कि एग्जिस्टिंग पार्टनर्स जितने भी हैं वही उनकी डेफिशिएंसी को पूरा करेंगे। क्लियर?